कैसा होना कि हम एक ही वीडियो बनाएं और उसी वीडियो को हम YouTube पे भी शेयर कर दें, उसी वीडियो को हम Facebook पर भी शेयर कर दें, उसी वीडियो को हम रील बना के Instagram पर भी शेयर कर दें एंड उसी वीडियो से हम अपना ब्लॉग पोस्ट भी बना लें एंड उसी वीडियो को हम social media पे भी यूज कर पाएं फॉर शेयरिंग, फॉर ट्वीट। तो एक वीडियो से आप कंटेंट को रिपर्पस करके मल्टीपल फॉर्म ऑफ कंटेंट बना सकते हो। तो ऐसा ही एक टूल मेरे को मिला है जो कि किसी भी वीडियो, अगर आप YouTube पे कंटेंट क्रिएट करते हो या फिर किसी दूसरे की वीडियो उठा के उससे कंटेंट क्रिएट करना चाहते हो तो भाई ये बहुत बढ़िया टूल है आप लोगों के लिए। और अभी मैंने इसको ट्राई करा, इसकी एक्यूरेसी देख के, इसका रिजल्ट देख के मुझे तो मजा ही आ गया। मैं पर्सनली इसको यूज करने वाला हूं और बहुत ही अमेजिंग है। तो बिना किसी देरी के चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर एंड आपको टूल के बारे में बताता हूं कौन सा टूल है, कैसे काम करता है, कैसे यूज करना है एंड कैसे आप इसको ले सकते हो। तो बिना किसी देरी के वीडियो करते शुरू। तो गाइज आ गया हूं मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। अब सीधा लेके चलता हूं आपको टूल के ऊपर एंड आपको बताता हूं टूल है क्या एग्जैक्टली। तो गाइज टूल का नाम है video tap dot com, video tap आप कह सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको इसका लिंक दे दिया है, लिंक पर क्लिक करोगे और यहां पर आप पहुंच जाओगे। अब देखो, मैं ये फ्री टूल नहीं है, लेकिन मैं आपको अभी नहीं बोल रहा हूं कि इसको आपको खरीदना है। एक्चुअली आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके करो, इसका Free Trial आपको मिलता है, इसका ट्रायल आप ट्राई करो, ठीक है। मैं भी अभी ट्रायल ही ट्राई कर रहा हूं, मैंने ट्राई करा और मुझे अमेजिंग रिजल्ट मिले, तभी मैं इसका पेड प्लान अभी लेने वाला हूं। और कैसे आपको लेना है और Free Trial में ही आपको पता चल जाएगा कि भाई ये टूल आपके लिए यूजफुल है या नहीं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके अपना Free Trial पहले वो ट्राई करो। पैसा आपको लगाने की जरूरत नहीं है, आपको एक रुपए भी देने की जरूरत नहीं है। Free Trial को यूज करो, अगर अच्छा लगता है then जाके पेड प्लान लेना। एंड पेड प्लान भी कैसे आप लाइफ टाइम ले सकते हो वो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो पहले टूल को थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हो video tap क्या करता है, ये आपकी वीडियो को रिपर्पस कर देता है into marketing content with the help of AI, ठीक है। तो यहां पर ये एआई का यूज करते हैं जिससे आपकी वीडियो, जो आपने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, अगर आप खुद YouTube पे वीडियो बनाते हो तो आपके लिए बहुत बढ़िया बात है, आप अपने ही कंटेंट को रिपर्पस कर सकते हो अलग-अलग प्लेटफॉर्म के लिए। अब आपको इतनी मेहनत भी नहीं करनी है, तो आप किसी दूसरे की वीडियो को भी लेके उसको आप डिफरेंट फॉर्म में, ब्लॉग पोस्ट में या फिर इंस्टाग्राम रील पे या यूट्यूब शॉर्ट के फॉर्म में क्रिएट करके उसको आप अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप कर सकते हो। अब डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आपको फ्री में तीन वीडियो क्रिएट करने का मौका मिलता है। अब भाई एक वीडियो से आप मल्टीपल चीजें आप कर सकते हो। पहले थोड़े से इसके फीचर समझ लेते हैं, अगर इसने यहाँ पर दे रखे हैं तो सिंपल क्या करना है, आपको यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करना है डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से, अपनी वीडियो का, जो भी आपकी वीडियो है या दूसरे की वीडियो यूज करना चाह रहे हो, वीडियो का लिंक डालना है और इसका जो एआई है वो आपके लिए काम करेगा। सिर्फ आपको वीडियो का लिंक देना है, उसके बाद आप उसको अपने social media पर अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर पब्लिश कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं देखूं तो यहाँ से आप अपनी वीडियो के ब्लॉग पोस्ट क्रिएट कर सकते हो, आप अपनी वीडियो को अपनी YouTube वीडियो के चैप्टर्स बना सकते हो, अपनी वीडियो से ट्वीट क्रिएट कर सकते हो, description, meta description, blog post, काफ़ी चीज़ें आप कर सकते हो। अब अगर मैं आपको एक सिंपल सा यहाँ पर अगर आप इसके फ्री टूल भी देखोगे तो फ्री टूल में ही आपको मिल जाता है यूट्यूब की क्लिप फाइंडर, जहां से आप परफेक्ट क्लिप फाइंड कर सकते हो अपने यूट्यूब के लिए। अपनी किसी भी यूट्यूब वीडियो को ब्लॉग पोस्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। अपनी यूट्यूब वीडियो के लिए आप यहाँ पर देखो चैप्टर जनरेट कर सकते हो, यूट्यूब के लिए समरी बना सकते हो, यूट्यूब के टैग जनरेट कर सकते हो और यूट्यूब ट्रांसक्रिप्ट जनरेटर भी आपको मिलता है। अब मैंने क्या करा, मेरा जो ब्लॉगिंग क्यू एन ए चैनल है उसकी मैंने एक वीडियो ली और मैं यहाँ पर आपको लाइव डेमो दिखा रहा हूँ जो मैंने अभी इसका ट्राई करा फ्री में, ठीक है। तो यहाँ पर ये मेरी एक वीडियो थी जो कि मेरी 12 मिनट की वीडियो थी मेरे चैनल पर, जिसमें मैंने प्रो ब्लॉगर की माइक्रोनिश पे ब्लॉग काम करने का सीक्रेट मेथड क्या है उसके बारे में बात करा था, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ वीडियो का लिंक डाला और यहाँ पर देखो भाई इसका ना आउटपुट देख के मैं हैरान रह गया, इतना परफेक्ट। हालांकि ये वीडियो हिंदी में थी, ठीक है। अगर आप हिंदी में ब्लॉगिंग कर रहे हो और हिंदी में ब्लॉग बनाना चाहते हो तो भी आपके लिए बहुत बढ़िया भाई। देखो पूरी ये वीडियो हिंदी में है 12 मिनट की और इसने एक एक वर्ड परफेक्ट हिंदी में मेरे को ब्लॉग बना के दिया है, with proper heading, with proper sub heading. यहां पर आप देख सकते हो, देखो ये जो इसने जनरेट करके दी है। ब्लॉगिंग के बारे में बात करना है बात करना है तो कभी-कभी लोग सोचते हैं कि ब्लॉग बनाना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन आज हम बात करेंगे प्रो ब्लॉगर की माइक्रोनिश ब्लॉग पर ब्लॉग पर काम करने का गुप्त विधि के बारे में। आइए जानते हैं कि वो कैसे कम समय में अधिक पैसा कमाता है। देख रहे हो कितनी परफेक्ट हिंदी है, मैंने अभी तक इसमें कुछ भी चेंज नहीं करा। हालांकि आपको थोड़े बहुत ह्यूमन टच देने पड़ेंगे ताकि कहीं कहीं पर देखो है तो ये एआई, कहीं कहीं पर ये हो सकता है कि आपका जो अ, हिंदी है, इंग्लिश को तो ये बहुत अच्छे तरीके से कन्वर्ट करता है, लेकिन हिंदी में कहीं कहीं पर कुछ वर्ड हो जाते हैं तो वहां पर आपको दे, देखना पड़ेगा। जैसे जैसे एक एक चीज जो मैंने इस वीडियो में बात करी ना, उसको अच्छे से इसने यहां पर कन्वर्ट करा है। एक ब्लॉग कितने पोस्ट के बाद प्रॉफिटेबल होता है, देख रहे हो कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी है। यह है बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, हर ब्लॉग की अलग-अलग स्ट्रेटेजी होती है। कुछ लोग पांच सौ आर्टिकल लिखकर शुरू करते हैं और फिर बैकलिंक वगैरह पर काम करते हैं। एक ब्लॉगर का उदाहरण है जो झारखंड में था। मतलब ये पूरी जो वीडियो में बात हुई है ना, वो ए टू जेड यहां पर पूरा का पूरा विद देखो with title, with meta description और with proper quote, with proper heading, एक एक चीज इसने मेरे को कन्वर्ट करी है। मैंने क्या करा, सिर्फ यहां पर अपनी यूट्यूब वीडियो का लिंक डाला था। अब क्या करना है भाई, अब इसको एक लाइव ट्राई करके दिखाता हूं और एक और जो मैंने इंग्लिश वाली वीडियो को कन्वर्ट करा था उसका भी मैं आपको दिखाता हूं। तो यहाँ पर मंगेश भारद्वाज चैनल पर आपको पता है मैं इंग्लिश में वीडियो डालता हूं। तो यहाँ पर ये जो लेटेस्ट वीडियो थी, मैंने डिपॉजिट फोटो का एक रिव्यू करा था, तो उसको मैंने यहाँ पर इसका अकाउंट बनाया और अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पर मैंने क्या करा, सिर्फ इस वीडियो का इसको लिंक दिया, ठीक है, इस वीडियो का इसको लिंक दिया और इसने यहाँ पर देखो ये काम करके दिया है भाई।
इस वीडियो में से कितनी मिनट की है, सात मिनट की वीडियो में से इसने मेरे को चार वीडियो, छोटी छोटी वीडियो निकाल के दे दी, जिनमें प्रॉपर यहां पर अगर आप देखोगे प्रॉपर यहां पर कैप्शन प्रीमियम तरीके से कैप्शन लिखे हुए हैं, उनको शॉर्ट फॉर्म में क्लिप कर दिया। अब अगर इसको जो पहली वीडियो है, ये देखो पहली वीडियो ये है, इसको अगर मैं प्ले करके आपको दिखाऊं, आवाज़ म्यूट कर देता हूं, तो ये देखो अगर मुझे रील फॉर्म में क्रिएट करनी है तो मैंने इसको यहाँ पर हॉरिजॉन्टल कर दिया और नीचे देखो प्रॉपर कैप्शन आ रहे हैं, जो जो मैं बोल रहा हूं वो वो कैप्शन आ रहे हैं, मुझे मैनुअली कैप्शन डालने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली कैप्शन आ रहे हैं। उसके बाद इसका साइज देखो, उसके बाद अगली वीडियो अगर आप देखोगे तो इसमें भी देखो ये पूरी जो है यूट्यूब है, फेसबुक पे, उस पर डालनी है तो उसके लिए वीडियो। अब अगर आप जाओगे तो इसकी एडिट सेटिंग्स में से जाके इसको आप एडिट भी कर सकते हो कि भाई आपको किस तरीके के, देखो अभी कैप्शन इस तरीके के दिख रहे हैं, यहाँ पर आपको तीन अलग अलग तरीके से कैप्शन दिखाने का मौका मिलता है। अगर आपको कैप्शन ऐसे दिखाने हैं, ऐसे आपको हाईलाइट करना है, ऐसे हाईलाइट करना है, उसका क्या साइज रखना है, उसका कैप्शन का कलर क्या रखना है, ट्रांजिशन आपको कैसा रखना है कैप्शन में, टेक्स्ट का साइज क्या रखना है, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, देखो अभी क्या है, ये क्या हो रखी है, ये अभी वर्टिकल हो रखी है इंस्टाग्राम रील और फेसबुक रील के हिसाब से, लेकिन अगर मुझे यूट्यूब फेसबुक वीडियो के हिसाब से करनी है तो मैं इसको हॉरिजॉन्टल पर क्लिक करूंगा और यहां पर देखो एक क्लिक में ये हॉरिजॉन्टल हो गई। इसको सेव करके यहां पर मैं क्लिप को एक्सपोर्ट कर लूंगा। यही नहीं, सिर्फ मैंने वीडियो का लिंक डाला और उसके बाद अगर मैं आपको इसके डैशबोर्ड में जाऊं, इस वीडियो के डैशबोर्ड में जाऊं, तो यहां पर देखो इसने मेरे लिए, अगर मैं इस वीडियो से एक ब्लॉग पोस्ट लिखना चाहूं तो यहां पर देखो प्रॉपर इसने टाइटल मेरे को निकाल के दे दिया, प्रॉपर इसने डिस्क्रिप्शन मेरे को लिख के दे दिया, इसने मेरे को यूट्यूब पे चैप्टर्स भी दे दिए कि भाई अगर आपको अपनी इस वीडियो में चैप्टर लगाने हैं तो मैं यहां से प्रॉपर देखो ये चैप्टर है, तो इन चैप्टर को मैं अपनी YouTube वीडियो में डाल सकता हूँ, डाल सकता हूँ क्या, डाल ही देता हूँ। तो अगर इसको मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी करा और ये वाली मेरी वीडियो थी, ठीक है, इसको मैं ओपन इन न्यू टैब करता हूँ और यहाँ से मुझे इसमें देखो अभी मैंने इसमें चैप्टर्स नहीं डाल रखे, तो सीधा एडिट वीडियो पर क्लिक करूंगा और परफेक्ट चैप्टर्स हैं भाई, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैं यहाँ पर इसके बाद आया और यहाँ पर इसको चैप्टर्स डाल देता हूँ, इसको कर देता हूँ सेव, ठीक है, और ये हो गई हमारी सेव। तो मतलब एक चीज से आप मल्टीपल चीजें आप कर सकते हो। तो इसमें आप देखोगे तो प्रॉपर,
Copyright free, royalty free images are very very
तो इसमें आप देखोगे मैंने प्रॉपर चैप्टर्स डाल दिए हैं। अब थोड़ा टाइम लगेगा इसको, ये देखो चैप्टर्स आ गए ना, आपको दिख रहा होगा चैप्टर्स आ गए, थोड़ा टाइम लगेगा अपडेट होने में लेकिन हो जाएगा।
use और।
तो चैप्टर्स हो गए, मुझे प्रॉपर टैग्स, क्या क्या टैग्स हैं, मुझे यहाँ पर पूरी वीडियो की देखो, पूरी वीडियो की इसने समरी दे दी कि इस पूरी वीडियो में क्या क्या बात हुई है, मैटर डिस्क्रिप्शन दे दिया। इतना ही नहीं, पूरा का पूरा हजार डेढ़ हजार वर्ड का इसने ब्लॉग पोस्ट भी मेरे को लिख के दिया है। अगर मैं ब्लॉग वाले सेक्शन में जाऊं तो यहाँ पर अगर आप देखोगे इस वीडियो को कंप्लीट एक ब्लॉग पोस्ट में जनरेट करके दे दिया है, जहां पर प्रॉपर हेडिंग, यहाँ पर इंट्रोडक्शन, फिर मेन हेडिंग, उसके बाद यहाँ पर मुझे स्क्रीनशॉट लगाने हैं या नहीं लगाने, उसके बाद कंटेंट, उसके बाद फिर हेडिंग, उसके बाद देखो प्रॉपर कोट में यहाँ पर प्रॉपर हेडिंग के साथ, इवन यहाँ पर वीडियो से स्क्रीनशॉट उठा के कि आपको क्या क्या इमेजेस यूज करनी चाहिए वो भी यहाँ पे बता रखा है भाई। Lifetime deal के बारे में बता रखा है, उसकी इमेज के बारे में बता रखा है, मतलब एक प्रॉपर ब्लॉग पोस्ट यहाँ पर इसने मेरे को निकाल के दे दिया है। अगर सोशल पे क्लिक करूँ तो इसी वीडियो से इसने मेरे लिए देखो social media के कैप्शंस फेसबुक पे, ट्विटर पे अगर मुझे शेयर करना है तो उसके लिए कैप्शंस भी जनरेट करके दे दिए हैं। तो भाई टूल तो बहुत ही कमाल का है ये और मस्ट ट्राई अगर आप कंटेंट रिपर्पस करते हो। अगर आपको एक कंटेंट से पांच कंटेंट बनाने हैं तो भाई one of the best tool है, आपको डेफिनेटली यूज करना चाहिए मेरे भाई। और video tap कमाल का टूल है, मेरे को अभी मिला, मैंने थोड़ा ट्राई करा और मैं खुद इसका पेड प्लान लेने वाला हूं। लेकिन अभी अगर आप इसके प्राइस देखोगे, देखो सबसे पहले तो आपको पेड प्लान में जाना ही नहीं है भाई, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है फ्री ट्रायल का, उससे जाओ, पहले फ्री में ट्राई करो। अगर आपको इससे रिजल्ट मिलते हैं, इससे कंटेंट क्रिएट करो, रिपर्पस करो, उसको अपने social media पर शेयर करो और वहां से आप रिजल्ट मिलते हैं तो आप इसके पेड प्लान में जाता। अब देखोगे अगर इसका प्लान भाई बहुत महंगा है, यहाँ पर अस्सी डॉलर हर महीने, डेढ़ सौ डॉलर हर महीने, पच्चीस डॉलर हर महीने, तो एक नए बंदे के लिए बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है। लेकिन भाई अभी राइट now best part ये है आपके लिए, यहां पर appsumo पर इसकी Lifetime Deal चल रही है। तो भाई इससे बढ़िया बात कुछ नहीं हो सकती, जहां आपको यहां पर अस्सी डॉलर, डेढ़ सौ डॉलर, पच्चीस डॉलर हर महीने पे करने हैं, यहां पर सिर्फ आपको वन टाइम एक छोटी सी पेमेंट फोर्टी नाइन डॉलर की पे करनी है। और यहां पर आप देख सकते हो video tap की one time payment lifetime deal चल रही है, जिसमें आपको सारे फीचर्स मिल जाएंगे। यहां पर आप देख सकते हो जो जो मैंने आपको अभी सारा एक्सप्लेनेशन दिया ना वो सब आप इसमें कर सकते हो। और यहां पर सिर्फ आपको एक बार पे करनी है। अगर इसके प्लान में मैं आपको दिखाऊं तो फ्यूचर में देखो लाइफ टाइम एक्सेस आपको मिलेगा इस टूल का। फ्यूचर में जो भी अपडेट आएंगे वो आपको ऑटोमेटिकली मिलेंगे। उसके बाद यहां पर आपको ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। देखो आप यहां पर आप देख सकते हो <clears throat> highlight clips बना सकते हो आप यूट्यूब के लिए, टिकटॉक के लिए, Reels के लिए, ट्विटर के लिए। Automatically find the best highlight to turn into clips. Blog post आप जनरेट कर सकते हो अपने यूट्यूब के लिए, चैप्टर जनरेट कर सकते हो, टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन जनरेट कर सकते हो, ट्वीट्स जनरेट कर सकते हो, ट्रांसलेट कर सकते हो यहाँ पर ब्लॉग पोस्ट को, और कोई वाटरमार्क नहीं आएगा। और यहाँ पर आपको तीन प्लान मिलते हैं, tier one, tier two, tier three plan. अगर आप देखोगे तो ये सारे फीचर्स आपको हर प्लान में मिलेंगे, लेकिन सिर्फ डिफरेंस क्या है, हर प्लान में आपको लिमिटेशन कुछ मिल रही है। जैसे टायर वन प्लान है जो कि फोर्टी नाइन डॉलर का है, जिसमें सिर्फ आप एक टीम मेंबर ऐड कर सकते हो और सौ मिनट आप हर महीने जनरेट कर सकते हो, सौ social media clip हर महीने जनरेट कर सकते हो और पंद्रह ट्रांसलेशन हर महीने कर सकते हो फोर्टी नाइन डॉलर के प्लान में। तो भाई ये Lifetime Deal बहुत ही गजब की है।
हर महीने पच्चीस डेढ़ सौ डॉलर देने से अच्छा है एक बार फोर्टी नाइन डॉलर दो और लाइफ टाइम के लिए इसको यूज करो, फ्यूचर में कभी भी एक रुपया भी नहीं देना। तो डिस्क्रिप्शन में ना लाइफ टाइम डील का लिंक दे रखा है। ये जो ऐप सुमो वाली डील होती है ना भाई, बहुत भयंकर होती है और विद इन वन वीक आप गारंटी ले लो, एक हफ्ते में या मुश्किल से मुश्किल से सात या दस दिन में ये डील चली जाएगी। उसके बाद अगर आपको लेना भी होगा तो भाई इसी तरह आपको हर महीने पे करना पड़ेगा। तो चूज आपको करना है, आपको हर महीने पे करना है या अभी डिस्क्रिप्शन वाले लिंक को यूज करके एक बार छोटा सा अमाउंट पे करके इसको लाइफ टाइम यूज करना है। अगर आप 149 वाले प्लान में लोगे तो आपकी लिमिटेशन थोड़ी और बढ़ जाएगी, आपको 500 मिनट मिल जाएंगे, 500 social media clips आप हर महीने जनरेट कर सकते हो, 50 ट्रांसलेशन पर मंथ कर सकते हो। उससे ज्यादा चाहिए तो 299 वाला आप प्लान ले सकते हो। मतलब टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, अपने बजट और रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्लान चूज करो और भाई इस टूल को जल्दी से जल्दी लेके यूज करना शुरू करो। मैं तो डेफिनेटली इसको लेने वाला हूं और अभी आप देखोगे तो थोड़ी देर बाद मैं अपना जो इसका परचेज इनवॉइस है वो भी अपने चैनल पर शेयर करूंगा। मुझे तो कमाल का टूल लगा है। अगर आपको एक कंटेंट से मल्टीपल कंटेंट क्रिएट करने हैं, अपने कंटेंट को रिपर्पस करना है, चाहे वो ब्लॉग पोस्ट की फॉर्म में हो, चाहे वो इंस्टाग्राम रील की फॉर्म में हो, फेसबुक रील की फॉर्म में हो, फेसबुक वीडियो की फॉर्म में हो, तो भाई ये टूल बहुत तगड़ा है, बहुत अमेजिंग है और मैं तो रिकमेंड करता हूँ आपको यूज करना चाहिए। बाकी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have fun.